दो बैलों की कहानी हीरा और मोती जूरी के पास दो बैल थे हीरा और मोती दीखने में सुन्दर, काम में चोकस, डिल डॉल में उंचे बहुत दिनों तक साथ रहते रहते दोनों में भाई चारासा हो गया था, दोनों एक दूसरे के मन की बाद को समझ जाते थे, कभी-कभी वे दोनों आत्मियता की भाव से सींग भी मिला लिया करते थे नाद में खली भूसा पढ़ जाने के बाद दोनों एक साथ उठते, साथ नाद में मुह डालते और साथ ही बैटते थे, यदि एक मुह हटा लिता था, तो दूसरा भी हटा लिता था, इतना प्रेम था दोनों में जूरी भी उन दोनों बैलों से बहुत प्यार करता था, और उन्हें खास और चारा देता था एक दिन जूरी ने अपने बैलों को अपने साले कया को कुछ दिनों के लिए दे दिया हीरा, यह हमें कहां ले जा रहे हैं? लगता है हमें बेच दिया गया है मोती, और अब हम अपने नए माली के घर जा रहे हैं पर क्यूं? मालिक को हमारी इतनी मेनस से काम नहीं चलता था तो और काम करवा लेते? हमें तो मालिक की सेवा में मर जाना ही मंजूर था लेकिन उन्हों ने इस जालिम के हाथों क्यूं बेच दिया? हीरा और मोती जाना नहीं चाहते थे क्यूंकि जूरी ने दोनों को कभी मारा नहीं था अंतता अपने नए घर पर पहुँचने में शाम हो गई दिन भर के भूखे थे लेकिन नाद में एक नीभी मुह नहीं डाली जिसे उन्होंने अपना घर समझा था वो आज उनसे चूट गया था यह नया घर, नया गाउं, नये आदमी, सब कुछ बिचित्र लग रहा है मोती यहां तो चारा खाने का मन ही नहीं कर रहा है हीरा हाँ मोती, तुम ठीक कह रहे हो, यहां की सब कुछ बेगाने से लग रहे है तो चलो, खूटा तोर कर अपने पुराने घर लोड़ चले, जोड लगाओ हीरा और दोनों के एक छटकी से ही रस्ती तूट गई जल्दी जल्दी भाग मोती जुरी प्राताकाल सोकर उठा, तो देखा हीरा और मोती दोनों चर्णी पर खड़े हैं और जूरी ने डोड़ कर उन्हें कले लगा लिया हीरा और मोती के लोट आने का समचार फ्रेलते ही गाउं के लड़के जमा हो गए तालियां बजा बजा कर उनका स्वागत करने लगे अरे वाह क्या बात है हमें दोनों पश्यों का सम्मान करना चाहिए ये लो रोटिया खाओ, ये गूर भी ले लो अरे ऐसे बैल किसी के पास न होंगे हाँ हाँ, इतनी दूर से दोनों अकेले ही चले आए ये बैल नहीं, उस जनम के आदमी रहे होंगे परन्तो जूरी की पत्नी यह सब देख कर चल भुन गई यह कहकर जूरी की पत्नी वहां से चली जाती है तब जूरी ने अपने नौकर से कहा अगले दिन जूरी का साला गया फिराया बैलो को ले जाने के लिए इस बार उसने दोनों को गाड़ी में चोता हीरा मैं चाता हूँ गाड़ी को खाई मिठा केल दू नहीं मुती ऐसा करना ठीक नहीं है हीरा तु मुझे कुछ कर नहीं नहीं देते हो अरे जलते क्यों नहीं चलता चलते तलते शाम हो गई घर पहुँच कर गया ने फिर वही रोखा सुखा भूसा डाल दिया अरे फिर वही रोखा सुखा भूसा हीरा मैं भूखा रह लूँगा पर ये नहीं खाऊंगा तब ही एक छोटी सी लड़की दो रोटियां लिये निकली तुमने कुछ खाया नहीं ये लो तुम्हारे लिए रोटियां लाई हूँ वो लड़की फैरो की थी उसकी अपनी मा नहीं थी और उसकी सौतेली मा उसे हमेशा मारते रहती थी हर रात वही बालिका उन्हें दो रोटियां खिला जाती थी इन दो रोटियों से उनका पी तो नहीं भरता था परन्तु उनके दुखी मन को अवश्य शांत करता था दोनों तिन धर खितों में जाते और खूब बंडे खाते पर शाम को उसी अस्थान पर बाध दिये जाते थे हीरा और मोती की आँखों में और उनकी रोम रोम में विद्द्रोह भरा हुआ था अब तो और सहा नहीं जाता हीरा तुम करना क्या चाहते हो मोती? यहीं कि अपने सिंगों पर उठा कर पटक देना चाहता हूँ इस घर के मालिक को अगर ऐसा करोगे तो वह प्यारी लड़की अनाथ हो जाएगी बेचारी हमें रोटिया खिलाती है यह उसी की लड़की है जो इस घर का मालिक है तो क्या मालकिन को फ्यक दूँ जो इस लड़की को मारते रहती है? नहीं नहीं ऐसा भी मत करो हीरा तुम मुझे कुछ करने ही नहीं देते हो अच्छा तो बताओ रस्टी तुरा कर भाग चलें हाँ यह ठीक है मोती पर इतनी मोटी रस्टी तूटेगी कैसे? रात में छोटी बच्ची रोटियां खिलाने आती है तुम दोनों चुपके से भाग जाओ नहीं तो ये लोग तुम्हें मार डालेंगे वे लोग तुम्हारे नाकों में नाथ डाल देंगे मैं तुम्हें खोल देती हूँ भाग जाओ अरे भागो अब चलते क्यों नहीं हीरा? भाग तो जाएंगे मोती पर इस बच्ची पर संकट आ जाएगा सब इसी पर संदेह करेंगे अरे जाओ भागो भाग हीरा भाग दोनों बैलों को भागाने के बाद छोटी बच्ची बोलती है दोनों फूफा वाले बैल भागी जा रहे हैं दादा दादा दोनों बैल भागी जा रहे हैं जल्दी दोड़ो गया ने दोनों का पीछा भी किया लेकिन पकड़ ना सका हीरा और मोती भाते भाते रास्ता भटक जाते हैं बिच्ज़स परिचित मार्ग से आये थे उसका पता नहीं जल पाया नए नए गाउं मिले लगे मुझे मालूम होता है हम रास्ता भूल गये हैं हीरा, हमें उस आदमी को वहीं मार गिराना चाहिए था नहीं मोती, वो अपना कर्तब्य भूल गया था तो क्या हम भी अपना कर्तब्य भूल जाएं? हीरा, अब क्या करें? देखो भूख काफी लगी है, खेत में मटर की फलियां लगी है पहले उसे खाते हैं और फिर सोचते हैं पेट भर खा लेनी की बार दोनों ने आजादी का अनुभव किया और मस्त होकर थोड़ी शरारत करने लगे तभी अरे, ये क्या? कोई सान हमारी ही तरफा रहा है हाँ, सान ही है ये तो घमंड में फूला हुआ है हमारी आरजो बिंती भी न सुनेगा चलो भाग चलते हैं मोती हम कायर नहीं हैं हीरा हम दोनों एक साथ उस पर वार करते हैं मैं आगे से वार करता हूँ और तुम पीछे से करो और कोई दूसरा उपाय नहीं है हीरा ठीक है मोती हीरा मोती ने संगटित होकर युद्ध लड़ा और कुछ देर के युद्ध के पश्चात दोनों ने दूर्द सांड का पीछा किया लेकिन घायल सांड बेदम होकर गिर पड़ा हमने इसे पचार दिया है हीरा मेरा जी चाता है इसे मार ही डालू नहीं मोती घायल शत्रु परवार नहीं करना चाहिए नहीं हीरा दुश्मन को ऐसा मारना चाहिए कि फिर ना उठे अच्छा अब यह सोचो की घर कैसे पहुँचोगे पहले कुछ और खा लेते हैं फिर सोचेंगे सामने ही मटर का खेत है दोनों खेत में मटर खाने लगते हैं तभी मोती लगता है कुछ लोग हमें पकड़ने आ रहे हैं और उन लोगों ने दोनों को घेर कर पकड़ लिया जल्दी ही उन्होंने स्वयम को एक कांजी हाउस में पाया वहाँ पहले से कई दुबली और डर्विय चानवर बंद थे, पर किसी के सामने जारा ना था मोती तुम तोड़ो, मुझमें अब दम नहीं बचा है मोती दीवार तोड़ने की कोशिश करने लगता है बाड़े की दीवार कच्ची थी, मोती अपने नोकीले सींग से दीवार पर वार करने लगा तबी कांजी हाउस का चौकिदार उसे यह करते देख लेता है और दोनों बैलो को डंदे से मार मार कर मोटी रसी से बांध दिया क्या फाइदा हुआ, मार भी पड़ी और बांध भी दिये गए मैं तो जोर मारता ही रहूंगा, चाहे कितने ही बंधन पड़ते जाए जान से हाथ धोना पड़ेगा हीरा, कोई परवाह नहीं, वैसे भी तो मर नहीं है सोचो, अगर दिवार तूट जाती, तो कितने भाईयों की जाने बच जाती किसी की देह में जान नहीं है, दो-चार दिन यही हाल रहा, तो सारे मर जाएंगे हाँ, यह बात तो है, अच्छा चलो, मैं भी जोर लगाता हूँ दो घंटे के प्रयास के बाद, जानवरों के भागने लायक दिवार गिर गई दिवार गिरते ही, अद्मरी के पड़े हुए चानवरों में चान आ जाती है घोडिया, बक्रिया और भैसे सबी भाग जाते हैं, लेकिन गधे चियों का त्यों खड़े थे तुम क्यों नहीं भाग जाते हो, अभी तो भागने का उसर है? नई, फिर पकार लिये जाएंगे, हमें तो डर लगता है, हम यहीं पड़े रहेंगे अधे राथ हो चुकी थी, लेकिन गधे अभी तक सोच रहे थे कि भागे या ना भागे अरे भाग? मोती ने स्लिंग मार मार कर दोनों को भी भागा दिया, लेकिन हीरा बंधे होने के कारण भाग नहीं सकता था मोती, तुम भाग जाओ, शायद फिर कहीं और भेट हो जाए हम दोनों की हीरा, क्या तुम मुझे इतना स्वार्थी समस्ते हो, तुम्हें संकट में छोड़ कर मैं भाग जाओं बहुत मार पड़ेगी मोती, लोग समझेंगे कि ये सब तुम्हारी ही शरारत है मुझे मनजूर है हीरा, लेकिन मैं तुम्हें छोड़ कर भाग नहीं सकता हीरा, भाग नहीं सकता सुबर होते ही कर्णचारियों में काफी खलबली मच गई, मोती की खोब पिटाई भी हुई, और उसे मोती रसी से बांध दिया गया दोनों एक सब्ता तक वहां बंधे पड़े रहे, चारे के नाम पर सिर्फ पानी दिया जाता था इस कारण वे दोनों काफी कमजोर हो गए थे, तभी जानवरों की निला में हो रही थे, दोनों बैल पेचे जाने वाले थे ये रहा बैलों का जोरा अरे ये तो हड़ी का धाचा मातर रह गया है, लेकिन कोई बात नहीं, मुझे यहीं चाहिए दोनों बैल चान चुके थे कि वो आदमी उन्हें क्यों खरीद रहा है निलामी के बाद दोनों दरे हुए चानवरों को बोल ली जानने लगा गया के घर से हम बेकारी भागेते हीरा, अब तो हमारी जान भी नहीं बचेगी, हमें मार दिया जाएगा कहते हैं भागवान सब के उपर दया करते हैं, एक बार उन्होंने नन्ही लड़की के रूप में हमें बचाया था क्या अब नहीं बचाएंगे? यहां आदमी छूरी चलाएगा, देख लेना तो क्या चिंता है, मांस, खाल, सिंग, हड़ी, सब किसी न किसी के काम आ जाएंगे कई घंटों तक वे चलते रहें, तभी अरे, ये सड़क जानी पहचानी सी लगती है मोती, गया इसी रास्ते से हमें ले गया था वही खेत, वही बाग, वही गाउं और वही कुवा, इसी कुवें पर हम लोग पूर चलाने आया करते थे हमारा घर नस्दीक आ गिया है हीरा दोनों की सारी ठकान और दुरबलता गायब हो गई और दोनों ने चटक कर रसी तोड़ती फिर बचलों की भाती घर की ओर दोड़े और इस तरह अपने घर पहुंच जाते हैं जहां जूरी घर के पास भूप सेक रहा था हीरा और मोती, आग है तुम? जूरी दोड़ कर उसे बारी-बारी से गले लगाने लगा तभी दाड़ी वाला खरीदार बैलों की रसीयां पकड़ लिता है और कहता है चुपके से चले जाओ, ये मेरे बैल है मैं बेचूँगा, तब तुम्हारे होंगे किसी को भी मेरे बैल निलाम करने का क्या अधिकार है? मैं पुलिस को बुलाऊंगा, रसी मुझे दो इस पर मोती ने भढ़क कर उस पर सीन से वार किया और उसे मारने के लिए पीछा करने लगा मोती ने उसे तवडा कर गाउं से पाहर कर दिया और फिर विज़ई भाव से वापस अपने घर की ओर लोटाता है जूरी नादों में चारा पानी देकर दोनों को सहला रहा था, तब ही जूरी की पत्नी दोड़ी दोड़ी आई और दोनों के माथे को चूम लिया